अब हाव टु कल्कुलेट दा क्वांटिटी ओफ स्टील बार्ज इन रूफ लेप इन रूफ लेप जिसकी हाइट है 25 फीट और उसकी जो लेंथ है वो 20 फीट है इन रूफ लेप में में बार्ज 8 mm की है और सेंटर तो सेंटर जो डिस्टेंस है वो 6 इंच है सेंटर तो सेंटर डिस्टेंस होता है सेंटर तो सेंटर डिस्टेंस होता है एक बार से दूसरी बार के सेंटर तक के डिस्टेंस तो हम सेंटर तो सेंटर डिस्टेंस रहते हैं पोस्ब ये एक बार है इसके center से इस बार के center तक के distance उडीस्टेंस तो Center to Center distance केंगे distribution बार distribution बार जांए 8 mm की और center to center distance के इतने चेंज यानि इक बार से दूसरी बार के center तक के distance को हम center to center distance कहते हैं हमार पर फार्मुला है total distance divided by center to center distance plus one और प्लस वन हम क्यों डरते हैं प्लस वन हम इसलिए डरते हैं कि हमारे पास एट बार यहां होती है और एट बार यहां होती है जब हम इस डिरेक्शन में जा रहते हैं इस डिरेक्शन सेंटर तो सेंटर बार हम रख रहते हैं इस तरह हम कल्कुलेट करते हैं सेंटर तो सेंटर जब हम यहां तक पहुंचते हैं तो जो हमारे पार बार कल्कुलेट करते हैं यह वारी बार तो आलरेडी कल्कुलेट हो चुकी होती है और जो टोटल बार कल्कुलेट होती है वो यहां तक होती है यह वारी बार कल्कुलेट नहीं होती है इस बार को हम यहां प्लस प्लस वन कर कुए हम में बार कल्कूलेट करते हैं में बार हमेशा। seit बयलंत तो अधो में बार एसे जाएंगी सर्च में बार करते हैं यो होगर होडों टोलडी स्टंस हमार पास जो होगा टोल डिस्टंस होगा थे ट्व mouth 25fund 25 Kauf इसलिहे हो ला कैंटर क्या स्टेश स्टेश इंत क्या करेंगी 12 तो इटो लोज़र 0.5 फिट तो हम यहां सेंटर सेंटर डिस्टेंस लिखेंगे 0.5 फिट प्लस वन हम इसे कल्कुलेट करते हैं 25 0.5 प्लस वन हमारे पास में बार्स आजाएंगी 51 में बार्स हम हम कल्कुलेट करते हैं कि कितनी लेंट वन बार्स हमारे पास इस्तमाल होंगी इन में में बार्स में टोटल लेंट वन बार्स कितनी चाहिए होड़ी हमारे पास में बार्स में तो हमारे पास फार्मल होता है लेंट वन बार मिल्टिपलेबर नमबर वबार लेंट वन बार हमन होग एक हजार 20 फिट हमारे पास लेंध टोटल लेंथ ओफ में बार्स टी जो लेंथ है जाएगी डिस्ट्रिबुशन पार सेम फर्मला इसतमाल तरहने हैं टोटल डिस्टेंस डिस्टिबुशन पार लॉनडर स्पेंड पर होती है इस डिरेक्शन में आएंगी तो सेंटर सें distance है plus 1 calculate करते हैं हमार पास answer आए जाएड़ा 40 41 हम length of distribution बार calculate करते हैं same as formula से तो जो हमार पास distribution बार थी वो इस direction में थी तो length of distribution बार होड़ी 25 feet 25 multiply बार नमबर बार करते हैं 41 multiply करते हैं 25 मार बास answer रहे जिरा 8025 feet total length of distribution total length of distribution बार 8025 feet total length of main बार 8020 feet अब इन दोनों total length of हम बार किस तरह इन दोनों को जमार करने से मार बार 2045 feet total length of bar चाहिए हमने अब weight weight of steel निकालना है 1 1 meter बराबर होता है 3.28 feet तो हम total total length to divide तर देते हैं 3.28 3.28 feet तो हमार पार इस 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 इशारिया पांच मीटर हमें 630 कारे पांच मीटर बार चाहिए तो weight of steel कल्कुलेट करने तर फारम बता है DSTR 162 multipliable length DSTR हमार पास इतने D हमार पास diameter है diameter कितने हमार पास 8 mm divided by 162 multipliable length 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 हमार पास इतनी है 623.5 ज़रते है 162 multiply by 623.5 हमार पास इतने है 246.32 kg steel हम इस तो हमें लेते है 246 kg steel हमें 246 kg steel चाहिए होगा एक स्लैब के लिए जिसकी height 25 feet हो और जिसकी length 20 feet हो हमें खग्ञा हो ट्राइब के लिए जिसकी हो हमें आटिसकी अटार के लिए